सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं laddu gopal की एक satya ghatna, जिसको सुनकर आपके दिल में भी laddu gopal के प्रति श्रद्धा भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगे, satya ghatna अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल में न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज्वाइन बटन लगी है, अगर आपको ज्वाइन करना हो तो कर सकते हैं। तो ये satya ghatna एमपी की है, जहाँ पे राधिका नाम की एक लड़की रहती है और है तो वो बचपन से ही अपनी दादी के साथ देखा है, दादी के साथ रहती थी। तो उसने देख मतलब उसकी जो फैमिली थी ज्वाइंट फैमिली थी, उसने हमेशा अपनी दादी को भगवान की सेवा करते हुए देखा है। और जो छोटे बच्चे होते हैं ना, वो अधिकतर दादियों के साथ ज़्यादा रहते हैं। जो वो लोग जो ज्वाइंट फैमिली में रहे, सबकी बात नहीं कर रहे, जो ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं और जो गांव से जुड़े हुए लोग रहते हैं, क्योंकि गांव में अधिकांश आज भी ज्वाइंट फैमिली होती है। और शहरों में, जो बड़े-बड़े शहरों में है, वहाँ तो पॉसिबल ही नहीं है ज्वाइंट फैमिली एक साथ रहना। लेकिन बड़े से ऐसी बात नहीं है, बड़े शहरों में आज भी ज्वाइंट फैमिली रहती है। जैसे मैं भी दिल्ली में रह रही हूँ, लेकिन मेरे साथ भी मतलब हम लोग सब साथ में रहते हैं, हमारी भी ज्वाइंट फैमिली है। तो क्या होता है कि राधिका, राधिका जो थी वो अपनी दादी की हमेशा दादी के साथ पूजा करती थी, दादी को पूजा करते हुए देखती थी। तो उसके मन में भी ना अंदर से भक्ति भाव जागने लगा था। वो दादी को जैसे देखती वैसे वो भी करती, हमेशा उनके साथ रहती, उनका देखती रहती, दादी कैसे सेवा करती हैं, दादी कैसे पूजा करती हैं। और जो दादी लोग होती हैं वो अधिकतर आपने देखा होगा हमेशा भगवान की कुछ ना कुछ कहानियाँ वो सुनाती रहती, जो कि बच्चों को अच्छी लगती हैं। तभी तो दादी नानी की कहानी जो होती है ना पुरानी, तो वो बड़ी अच्छी होती हैं, इसी वजह क्योंकि उनके जो अनुभव भी होते हैं और उन्होंने भी सुनी होती है, तो इसी बहाने बच्चे उनके पास रहते हैं। और हमारे साथ भी ऐसे ही होता था कि जब हमारी दादी रहती थी ना, तो हम लोग हमेशा अपनी दादी के साथ ही रहते थे। और रोज़ का दादी का नियम था, ये मैं अपनी पर्सनल बात बता रही हूँ कि रोज़ का उनका नियम था कि कहानी सुनाना ही है। हम सारे बच्चे चाची के, हम लोग सब साथ में बैठते थे दादी के साथ, और दादी कहानी सुनाती जाती और हम लोग सो मतलब पता भी नहीं चलता था कि हम लोग कब हम लोगों की नींद लग गई। ऐसे बचपन था। लेकिन आज के टाइम पे ये पॉसिबल होना बड़ा मुश्किल है। बहुत कम ऐसी जॉइंट फैमिली है जो साथ में रह रही है, और वो सच में बहुत भाग्यशाली बच्चे हैं जो कि आज भी अपनी फैमिली के साथ रह रहे हैं। उनका अनुभव और उनके उनका आशीर्वाद उनको मिल रहा है, ये बड़े सौभाग्य की बात है आज के टाइम पे।
तो क्या होता है कि ये जो राधिका थी अब ये धीरे धीरे बड़ी हो रही है। अब इनका, इसका स्कूल में एडमिशन हो गया और स्कूल से आती और वो बैठ जाती अपनी दादी के पास। दादी कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बातें बताती रहती। अब इसका जो है ना मन laddu gopal की सेवा में बड़ा लगने लगा था। अब ये सुबह उठती और जैसे इसकी दादी जाती बगीचा में, मतलब फूल गांव देहातों में और जो बड़े बड़े घर होते हैं ना, वहाँ पे क्यारी लगी ही होती है फूलों की, फुलवारी जिसको कहते हैं, वो कई प्रकार के फूल वहाँ पे लगे ही रहते हैं। जैसे जसौन के हो गए, गुड़हल जिसको जसौन भी बोलते हैं, और सफ़ेद वाले फूल, कनेर के फूल, ये छोट गेंदा के फूल, इस ये वाले फूल तो हमेशा ही उनके गार्डन में रहते ही हैं। तो ऐसे ही राधिका के यहाँ भी था। तो वो सुबह एक टोकनी ले जाती, मतलब छोटी वाली जो पूजा में रखते हैं, उसको लेके जाती और बड़े सुंदर सुंदर से सारे फूल जो उससे बन पाते, जो जिस जहाँ तक उसके हाथ जा पाते, वो तोड़ लेती थी। एक सफ़ेद वाला फूल होते हैं ना, सदा सदा बहार करके जो होता है, सदा क्या बोलते हैं उसको, वो वाला भी फूल उसके यहाँ लगा था। अब बहुत सारे फूल एक टोकनी भर की, छोटी सी टोकनी भर की, वो लेके रख देती दादी के पास, और उसको ये सब चीज़ करने में अच्छा भी लगता था। अब वो धीरे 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 बड़ी होने लगी। अब उसका स्कूल हो गया, अब वो इतनी बड़ी हो गई कि अब वो कॉलेज जाने लगी। अब तो मतलब भक्ति जो है ना, ये बहुत से लोग ऐसे कहते हैं कि अरे अभी तो छोटे हैं, अभी ये सब चीज़ करने का टाइम थोड़ी है और ये अभी ये उम्र थोड़ी है। लेकिन जो भगवान की सेवा है, भगवान की भक्ति है, ये बचपन से ही आती है। जिसके अंदर अगर बचपन से भक्ति के थोड़ी से भी गुण है ना, वो बड़े होते होते तक उसकी जो भक्ति है वो बड़ी वो हो जाती है, मतलब मजबूत सी हो जाती है और जिसको प्रगाढ़ बोलते हैं वो हो जाती है। ऐसे ही इसके साथ था राधिका के साथ। अब इसकी जो भक्ति है वो बढ़ने लगती है और ये भगवान के प्रति बड़ा भाव इसका जगने लगता है। अब ये laddugopal को अपना भाई मानती है। कोई इसकी दादी हमेशा कहती थी कि कोई भी बात हो, कुछ भी हो, अपने laddugopal से शेयर किया करो, उनसे बातें किया करो, उनसे बताया करो, क्योंकि दुनिया में जो बात, जो काम कोई नहीं कर सकता, जो हेल्प कोई नहीं कर सकता, वो हमारे laddugopal में इतनी सामर्थ्य है, इतनी शक्ति है कि वो सब कुछ कर सकते हैं, वो भगवान है। मतलब ऐसे करके उसके मन में ये सारी बातें बैठ गई थी कि हम अपनी हर सुख दुख laddugopal के सामने शेयर कर सकते हैं और वो हमारी हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ऐसे इसके मन में था। अब क्या होता है कि जब राधिका का कॉलेज भी हो जाता है, अब इसके लिए लड़का देखने लगते हैं।
अब भगवान की कृपा से, laddu gopal की कृपा से इसको लड़का भी, मतलब इसके लिए लड़का भी बड़ा अच्छा मिल जाता है। अच्छा घर परिवार, सब कुछ, पढ़ा लिखा लड़का, सब कुछ, मतलब इस राधिका के लायक लड़का लड़का मिल जाता है। अब इसकी शादी भी बड़े धूमधाम से होती है, बहुत ही अच्छे से। आ, और फिर जब इसकी शादी के लिए सबको मतलब तैयारियाँ चलने लगती हैं, सब कुछ होने लगता है, तो ये एक दिन अपनी दादी से कहती है कि दादी मैं तो अपने laddu gopal की बहुत सेवा करती हूँ, लेकिन वहाँ अनजान घर में जाऊँगी और है तो आ, मैं कैसे रह पाऊँगी बिना अपने laddu gopal की सेवा के। तो उसकी दादी कहती है कि तू चिंता क्यों कर रही है, जैसे यहाँ सेवा करती थी वैसे वहाँ करना। तो वो कहती है कि अगर उन लोगों को पसंद नहीं आया तो मैं कैसे करूँगी? बोले क्यों नहीं आएगा, पसंद नहीं आएगा, तुम तू पहले बात कर लेना। तो ऐसे करके उसकी दादी समझा देती है, तो वो बड़ी खुश हो जाती है कि हाँ दादी ने ये बात बड़ी अच्छी कही। और सच में बड़े बूढ़ों के पास ना ऐसी ऐसी बातों के सॉल्यूशन होते हैं कि जिस बात में हम परेशान हो जाते हैं वो उनका झट से वो उपाय बता देते हैं कि ऐसे से ऐसे कर लो, तो मन को बड़ा शांति मिलती है। ये बात बिल्कुल सही बात है। तो राधिका को बड़ा अच्छा लगा कि दादी ने सही कहा, मैं पहले ही बात कर लूँगी, इसमें बाद में कोई प्रॉब्लम ही ना हो। तो जब इसके इसके जो हस्बैंड होने वाले हैं वो जब देखने आए थे तो राधिका ने पहले पहले ही ये बात कर दी थी कि मैं जब आऊँगी तो मैं बिना laddu gopal की सेवा के नहीं रह पाती हूँ, तो आ, मतलब मैं laddu gopal लेके आऊँगी। तो उसके जो आ, ये थे हस्बैंड थे, उन्होंने बोल दिया था कि हाँ ठीक है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम भी भगवान को मानते हैं, ऐसे करके। तो अब इसकी शादी बड़े धूमधाम से हो जाती है। लड़का बड़ा सुंदर, बड़ा सभ्य, बड़ा समझदार, पढ़ा लिखा, अच्छी जॉब में जॉब कर रहा था। तो ऐसे इसकी शादी हो जाती। अब ये ससुराल आती है और ससुराल में भी जब फर्स्ट बार आती है, बड़े अच्छे से सब लोग मान सम्मान के साथ, बड़े प्यार के साथ इसको मतलब ये घर में रहती है। मुश्किल से चार पाँच दिन ये फर्स्ट बार में रुकी होगी। और है तो आ, फिर जब ये अपने मायके जाती है फर्स्ट बार, सब पूछते हैं कौन कैसा है, तो सबको बताती है कि बड़ा जो फर्स्ट बार में ना सब बड़े अच्छे लगते हैं, क्योंकि सबका प्यार मिलता है, कोई किसी को अंदर से नहीं जानता, सब मतलब जो जैसे बात करेगा तो फर्स्ट में तो सब अच्छे ही लगते हैं। ऐसे ही राधिका के साथ था, बड़े अच्छे उसको सब लोग, उसके सास ससुर, क्योंकि इसके जो हस्बैंड थे, इनका ये हस्बैंड और एक बहन थी जिसकी की शादी हो गई थी। तो अब रहना था सास ससुर और इस हस्बैंड को। तो अब क्या होता है, कुछ दिन के बाद ये रुकती है दस पंद्रह दिन, अब मतलब फ़र्स्ट बार आने के बाद, और फिर ये वापस दोबारा जाती है अपने ससुराल। जब वहाँ जाती है laddugopal को तो फ़र्स्ट बार में ही मतलब चले गए थे इसके साथ में। और हम लोगों के यहाँ ना रिवाज है, मतलब हम लोगों के एमपी में रिवाज है कि हमेशा शादी के बाद, शादी के बाद नहीं, शादी में ही जब लड़की जाती है तब उसके साथ में laddugopal ज़रूर जाते हैं। पता नहीं ऐसी प्रथा क्यों है, क्योंकि भगवान का हमेशा साथ रहे या जो भी बाल रूप जो भी समझ के वहाँ पे हर घर में हर लड़की के साथ में laddugopal को ज़रूर दिया जाता है। तो इसके और ये तो सेवा करती हुई थी, जो सेवा नहीं भी करती हैं ना उनके घर भी laddugopal जो मतलब उनके साथ भी laddugopal जाते हैं। फिर तो ये सेवा ही करती थी, इसने तो पहले ही अपनी दादी से कह दिया था, तो आ, ना ले जाने का तो बात ही नहीं था। अभी क्या होता है, जब ये दूसरी बार में जाती है अपने ससुराल जाती है, तो ये सुबह उठ के बढ़िया स्नान ध्यान सब कुछ अच्छे से तैयार फिट फाट होके अपने भगवान के laddugopal की और जो भी उनके मंदिर में भगवान जी रखे थे, तो इसके हस्बैंड के ऑफिस जाने से पहले ये नहा धो के सब पूजा पाठ करके और फिर खाना बनाती थी। इसका ये नियम था, नहा धो के ही किचन में जाती थी, पूजा पाठ कर करने के बाद, मतलब इतनी जल्दी ये उठ के सब कुछ करती थी। और है तो फिर भगवान मतलब हस्बैंड के लिए टिफ़िन बनाती थी और अपने laddugopal के लिए भोग बनाती थी। क्योंकि इसके घर में एक बात थी जो कि इसको अच्छी नहीं लगती थी, वो क्या था कि इसके घर में लहसुन प्याज बनता था। और इसने एक बार पूछा था अपनी सासू माँ से कि मम्मी आपके घर मतलब पहले से ही एक छोटे से laddugopal हैं तो आप इनका भोग नहीं लगाती हैं? तो उन्होंने बोला कि नहीं बेटा, हम भोग वोग वाला सिस्टम नहीं किए हैं, क्योंकि यहाँ पे भोग वोग लगाना बड़ा मुश्किल है, सब लोग लहसुन प्याज खाते हैं तो उनको फिर क्या भोग लगाएं, तो कभी काज जब मिठाई फल फूल आते हैं वो लगा देते हैं, नियम बना के हमने ऐसा रखा नहीं है। तो उसने कहा, राधिका ने कहा कि मम्मी जी मेरे laddugopal तो रोज़ भोजन करते हैं। तो उनकी सासू माँ कहती हैं कि ठीक है तुम करती हो तो तुम करो, मैंने तो किया नहीं है तो मेरे से होता भी नहीं है ये सब चीज़ें, ऐसे कह के कह देती हैं। और अब क्या था कि राधिका जी बहुत अच्छे से सेवा पूजा सब कुछ अच्छे उनकी हो रही थी, घर परिवार बड़ा अच्छे से चल रहा था। लेकिन अचानक क्या होता है कि इनके राधिका जी के जो हस्बैंड होते हैं वो कहीं घूमने का प्लान बनाते हैं। अब इनको कुछ दिन के लिए जाना होता है मनाली घूमने के लिए। अब क्या करें, अब laddugopal की सेवा कैसे होगी, अब उनसे वहाँ पे ले के भी नहीं जा सकते क्योंकि घूमने की उससे जा रहे हैं ये लोग, अब laddugopal को कैसे ले जाएं। तो ये अपनी सासू माँ से कहती हैं कि मम्मी जी एक हफ्ते की बात है, आप थोड़ी दिन की सेवा कर लीजिएगा, मतलब सुबह शाम का भोग लगा दीजिएगा। और जो laddugopal है उनका नियम है रोज़ उनका भोग लगते हैं, तो वो तो साफ कह दी थी पहले ही, तो वो कहती हैं कि देख मैंने तुमसे पहले ही बोल दिया है कि मेरे से ये सब चीज़ पूजा पाठ का इतना होता नहीं है और मैं ये सब चीज़ मानती भी नहीं हूँ कि laddu gopal भोजन करते हैं कि वो करते हैं। भाई ठीक है पूजा पाठ अगरबत्ती लगा दो, ये सब कर दो, लेकिन इतना ज़्यादा मुझे मुझे ये सब चीज़ ना ढोंग लगती है। मुझे नहीं लगता है कि हाँ वो खाते होंगे, वो पीते होंगे, ये सब चीज़ मुझे सही नहीं लगती। ऐसे करके तो राधिका जी समझाती हैं कि माँ आप जिस भाव में उनको मानेंगी, जैसे उनको रखेंगी, उनमें वो सब चीज़ें होती हैं। आप कभी दिल से भाव से उनको मान के देखो, वो ऐसा आपको महसूस होगा कि जैसे हमसे बात कर रहे हो, हमारी बात सुन रहे हो, वो बता रहे हो। ऐसी अनुभूतियाँ होती हैं laddu gopal के साथ। तो वो उनकी जो सासू माँ होती हैं वो साफ मना कर देती हैं कि मैं इन सब चीज़ों को नहीं मानती, मुझे ये सब चीज़ ढोंग लगती है, बकवास लगती है और मुझे यकीन नहीं है इन सब चीज़ों में। तो वो राधिका जी अब बड़े असमंजस में पड़ गई कि करें तो क्या करें, अब जाना भी है, हस्बैंड भी जाने को वो कह रहे हैं और यहाँ पे laddu gopal की सेवा कैसे होगी, अब वो क्या करें। बड़े दुविधा में उनको वो हो जाते, मतलब उनके प्राण हो जाते हैं कि भगवान laddu gopal को एक हफ्ते तक कैसे मैं रख के जाऊँ। और इनका जो मायका था वो दूर था कि ये भी नहीं था कि चलो भिजवा दें वहाँ पे, वहाँ तो सेवा हो ही रही थी, बड़े अच्छे से होती है वहाँ तो कोई लहसुन प्याज की भी कोई दिक्कत नहीं, बड़े अच्छे से सेवा laddu gopal की होती है। लेकिन यहाँ बिल्कुल अलग, यहाँ पे तो लहसुन प्याज भी बन रहा है, सब कुछ, इतना laddu gopal के प्रति इतना भाव है भी नहीं किसी का बिना राधिका जी के अलावा। तो अब क्या करें, अब ये अपने हस्बैंड से कहती हैं कि देखो laddu gopal अकेले रहेंगे और मम्मी ये कर नहीं पाएंगी, तो मैं क्या करूं, मेरे आ, मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो अब वो भी कहते हैं कि कोई नहीं, मैं मम्मी से कह दूंगा, वो कर लेंगी। अब वो उनके हस्बैंड अपनी माँ से कहते हैं कि माँ एक हफ्ते की बात है, जैसे राधिका करती है वैसे कर देना, तुम्हारे मन में भाव नहीं है कुछ नहीं, लेकिन अगर वो कह रही है वो करती है तो कर देना। तो बड़ा मनाते हैं उनके मतलब राधिका जी के हस्बैंड अपनी माँ को, तो वो कह देती है कि चल ठीक है, हफ्ते भर की बात है, कोई नहीं। फिर राधिका जी भी कहती हैं तो कहती है हाँ ठीक है कर दूँगी, घूम आओ तुम लोग ऐसे, क्योंकि अभी नई नई बहू है, ज़्यादा वो भी नहीं कर सकते और है तो बेटे ने भी बोला है तो मना भी नहीं कर सकती। अब ये राधिका जी जाती हैं घूमने के लिए मनाली, बड़े अच्छे से वहाँ सब कुछ देखती सुनती, सब बहुत अच्छे से मतलब होता है इनका ट्रिप। और एक हफ्ते के बाद इनकी वापसी थी। एक दिन क्या होता है कि जिस दिन ये आने वाली होती हैं उसके एक दिन पहले की बात है, इनको अजीब सा लगता है, मतलब कि ऐसा लगता है कि जैसे कोई परेशान, मतलब सब कुछ इतना अच्छा हो रहा है, सब घूम रहे हैं फिर रहे हैं, शॉपिंग हो रही, सब कुछ हो रही, खा रहे पी रहे, लेकिन अंदर से बड़ा बेचैन सा मन होता है, बड़ी वैसे घबराहट सी होती है। ये अपने हस्बैंड से बात भी करती हैं, पता नहीं मुझे आज अजीब सा लग रहा है, अच्छा सा नहीं लग रहा है। तो वो कहते हैं इतनी अच्छी जगह पे आए हैं, सब कुछ इतना अच्छा, कितना मज़ा आ रहा है सब कुछ। तो बोले सब कुछ अच्छा है, सब अच्छा है, लेकिन फिर भी अंदर से मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, पता नहीं कैसा अंदर से ना बार बार ऐसा लग रहा है कि मैं कितनी तेज़ तेज़ रो लूँ, ऐसे रोने का मन कर रहा है। तो वो बोली कैसी पागल जैसे बात कर रही है, इतनी अच्छी जगह पे आई है और ऐसे कह रही है कि रोने जैसे मन कर रहा है। ये राधिका जी कहती हैं कि यार अब बहुत हो गया, इतने दिन हो गए, अब मेरा मन नहीं कर रहा है यहाँ रुकने का, मुझे लग रहा है कि मैं कितनी जल्दी जाऊँ अपने laddugopal के पास। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे उसी की वजह से मुझे ऐसा लग रहा हो, बड़ी याद आ रही है उसकी, ऐसे करके। तो बोली कि इतनी अच्छी जगह पे आ, आई है, लोग एक बार आ जाते हैं तो उनका जाने का मन नहीं करता, और अभी तो दो दिन बचे हैं, अभी कैसे कर रही है, वो हो जाने दे दो दिन बस और बचे। तो ये कहती है ऐसे लग रहा है कि दो दिन मेरे कितने जल्दी वो हों। तो बोली उसके हस्बैंड कहते हैं कि तुझे इतना अच्छा घुमा रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, उसके बाद भी तुझे अच्छा नहीं लग रहा। बोली नहीं मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। और और फिर वो लोग शाम होती है अपने रूम में आ जाते हैं, होटल में आ जाते हैं। अब ये क्या होता है कि खाना पीना खा के ये सो जाती हैं। अब इनको एक ऐसा सपना दिखता है जिसमें कि एक छोटा सा बच्चा है और उसका चेहरा ऐसा दिख रहा है, बड़ा दयनीय सा, बड़ा रोते हुए, बड़े बड़े आंसू से रोते हुए, और जैसे उनका पल्लू सा खींच रहा हो और कह रहा हो दीदी मुझे भूख लगी है, मैं भूखा हूँ, मुझे खाना दे दो, और उसकी आंखों में बड़े बड़े आंसू बह रहे हैं। ये देख के तो वो बड़ी वो हो जाती है, बड़ी बेचैन सी हो जाती है कि ये क्या है, और उठ के तुरंत अपने हस्बैंड को जगाती हैं और कहती हैं कि मुझे ऐसा सपना दिख रहा है, पता नहीं कौन सा बच्चा आसपास भूखा होगा। तो वो कहते हैं कि अरे इतने दिन से घूम रही हो, कितने बच्चों को तुमने देखा होगा, तो जो देखो वो आ जाता है सपने में, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कह के उसके हस्बैंड सो जाते हैं दोबारा। अब इनको कहाँ नींद आने वाली थी, अब ये तो वैसे ही परेशान थी, बेचैन सी थी। अब इनको मन में लगने लगता है कि हे भगवान, मुझे दीदी कौन बोल रहा है, कौन ऐसा बच्चा है जो कि इतना भूखा है। और अब ये सोचती हैं कि सुबह उठ के मैं सबसे पहले बहुत सारा मतलब बहुत सारी चीज़ें लूँगी और जो भी फुटपाथ में बच्चे होते हैं मैं सबको दूँगी, ये मन में सोच लेती हैं। लेकिन इनके अंदर वही होती है ना कि भाव जुड़े होते हैं। जब हम भगवान के साथ कोई रिश्ता बनाते हैं तो वो कनेक्शन हो जाता है, वो हर एक चीज़ हमको महसूस होने लगती है। कभी-कभी आप देखो भगवान को, भगवान की सेवा में ना कभी-कभी उनका चेहरा बड़ा मुस्कुराता हुआ दिखेगा, कभी-कभी वो बड़े वैसे रूठे से दिखेंगे। तो ये कुछ और थोड़ी, यही तो भाव होते हैं, यही तो भक्त के भाव होते हैं जो भगवान के साथ, laddugopal के साथ जुड़े होते हैं। तो वो सपना उसको ऐसा क्यों दिखा कि इसलिए दिखा होगा क्योंकि हो सकता है वहाँ पे वो परेशान हो। अब ये सुबह उठती है और इसी तरीके का करती है, बहुत सारे बिस्किट ले लेती है, कुछ फल फूल ले लेती है, मतलब जितना भी जो भी सामान उसको मिलता जाता है। और फुटपाथ में जितने भी बच्चे थे, जो भी देने लायक थे, सबको वो बांटती है उस दिन। उसको थोड़ी सा अच्छा लगता है। अब ये क्योंकि दूसरे दिन जाना भी था, अब उस दिन भी घूमे फिरे, फिर रात में ये सोती है, फिर उसको वही सपना, वही बच्चा और वही वो खींच रहा है पीछे से और कह रहा है कि दीदी मुझे बहुत भूख लगी है। और ऐसे भूख ऐसे मांग रहा है जैसे कितना मतलब कितने दिनों से वो भूखा हो, उसको खाना ना मिला हो। वो बड़ी मोटी मोटी सी आंखें उसकी और उसमें आंसू भरे हुए। वो फिर वही, क्योंकि बार बार दूसरे सपने आए तो नहीं, लेकिन वही वही सपने उसको क्यों दिख रहे हैं। वो फिर परेशान हो जाती है, उठ के बैठती है, बोलती है कि कुछ तो है जो मुझे वही सपना दिखा। उसके हस्बैंड फिर समझाते हैं और कहते हैं अब मैं इसमें क्या करूं कि तुझे यही सपना क्यों दिख रहा है बार बार। अब तो वो और बेचैन हो जाती है, वो कहती है मैं बहुत घूम ली, अब मुझे इससे ज़्यादा नहीं घूमना, चलो अब तुम। तो उसके हस्बैंड समझाते हैं कि कल ही तो चलना है, आज और बस शाम को घूम ले और फिर सुबह की तो ट्रेन है, चलना ही है, ऐसे करके वो कह देते हैं। अब जैसे तैसे उसका उस दिन वो दिन कटा, सब जगह अच्छे से घूमे फिरे, लेकिन उसका मन ही नहीं लग रहा था। अब क्या होता है कि जब ये घर आती है और घर आके इसको इतना सुकून मिलता है, घर आते ही साथ वो सबसे पहले जाती है वहाँ अपने laddu gopal के पास जहाँ मंदिर था। जब वो वहाँ पे जाती है उसकी तो होश उड़ जाते हैं, देख के उसको इतना रोना आता है, इसलिए रोना आता है कि जिसने एक हफ्ते पहले ये लोग गए हुए थे और जो कपड़े पहनाई पहना के गई थी राधिका जी, और उनके जो फेस था ना, फेस में ऐसे छींटे छींटे पड़े हुए थे। वो मम्मी से तुरंत पूछती है कि मम्मी इनके फेस में ऐसे कैसे दाग दाग से पड़े हैं, क्या हुआ। और है तो जब वहाँ देखती है तो बस मिश्री की जो वो होते हैं ना मिश्री के दाने और मूंगफली की पपड़ी टाइप की वो रखी हुई थी, और वो पता नहीं वो कब से रखी हुई थी, क्योंकि वो जो मूंगफली की पपड़ी होती है बहुत दिन तक वो रखी रहे तो सील जाती है, उसका जो गुड़ होता है वो बहने से लगता, तो वो पता चल रहा था कि ये बहुत दिन से रखे हुए हैं। वो देख के तो वो समझ जाती है कि वो बच्चा कोई और नहीं, मेरा laddu gopal ही था, जो क्योंकि इन्होंने राधिका जी ने अपने laddu gopal को एक भाई के रूप में माना था। उनका जो रिश्ता था एक भाई बहन का, तो वो बच्चा भी तो रात जो सपने में आ रहा था वो भी तो इनको दीदी बोल के ही उठा रहा था ना कि दीदी मुझे भूख लगी है, तो वो कोई और नहीं, ये laddugopal ही थे। तो ऐसे हमारे भाव जुड़ जाते हैं। और जब ये तो समझ जाती हैं कि कोई और नहीं, मेरा laddugopal ही भूखा था, लेकिन पूछती हैं अपनी सासू माँ से कि माँ आपने भोग नहीं लगाया था क्या, laddugopal की सेवा कैसे की थी? तो वो बोली कि देख मैं तेरे से पहले ही बोल दी थी कि भाई मेरे से ये सब चीज़ नहीं होती है, और है तो मैं पानी से ऐसे छिड़क के स्नान करा देती थी और वही जो भी था मैं वो लगा दी, मैं खाना वाना नहीं बनाती थी। ये देख के तो वो इतना रोती है और फिर कहती है आज के बाद मैं कभी कहीं नहीं जाऊंगी और जाऊंगी भी तो अपने laddugopal को लेके जाऊंगी। फिर वो सपने की बात बताती है कि माँ इनके इनकी सेवा ऐसी नहीं होती है, अगर जिस जैसे हम इनकी सेवा करते रहते हैं ना वो वैसे में ही वो उनको रहना पसंद होता है। अब देखो इतने दिन से उनका भोग लग रहा है, सब कुछ लग रहा है, आपने भोग नहीं लगाए तो ये मुझे वहाँ पे जाके बताए कि मैं भूखा हूँ। ये सब सुनती हैं तो उसकी माँ को भी लगता है कि हाँ होती होगी ऐसी सेवा, और उनके मन में भी फिर भाव जग जाते हैं उनको जब ये बहुत सारी ऐसी बातें अपनी दादी के टाइम की भी बहुत सारी बातें ऐसे बताती हैं ना, तो फिर इनके मन में भी लड्डू, इनकी सास के मन में भी laddugopal के प्रति श्रद्धा बढ़ जाती है, भाव बढ़ जाती है। अब है तो दोनों सास बहू बहुत ही अच्छे से हिल मिल के सेवा करती हैं, पूजा पाठ करती हैं और खुशहाल है उनका जीवन बहुत अच्छे से। अब उनकी सासू माँ भी राधिका की जैसे ही उनकी सेवा करने लगती हैं, एक बेटे के भाव में उनकी सेवा करती हैं। तो ऐसी थी ये satya ghatna. तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट satya ghatna के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।